Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज जो हम करने के लिए आए हैं वो है आपकी बुक रिमझिम और कक्षा है हमारी पांचवी। तो इस पुस्तक में हम पढ़ रहे थे हमारा पार्ट दो faslon ke tyohar. ये हम पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। अब इसके प्रश्नोत्तर और अभ्यास कार्य हमें करने हैं, जो हमारी बुक में बैक साइड में दिए रहते हैं ना, उनको भी तो हमें करना होता है, मैम कराती है, तो हम जल्दी जल्दी से उसको समझ लेते हैं। चैप्टर तो हम समझ चुके हैं और अब हम Question Answers भी जल्दी जल्दी से कर लेते हैं। चलिए देखते हैं। तो हमारे पास में जो हमारा पहला आ रहा है, किस टाइटल के अंदर है, मौसम का अंदाज। अब ये मौसम पे ही डिपेंड था, क्या उसमें बताया था कि खिचड़ी के आसपास कितनी ठंड हो रही थी, ऐसे ठंड नहीं होती थी ये चीज़ें, तो वही मौसम का अंदाज दिया गया। क्या है प्रश्न, खिचड़ी में ऐसन जाड़ा हम पहले कब्बो ना ही देखी, यहाँ तुम खिचड़ी से क्या मतलब निकाल रही हो। कहने का मतलब खिचड़ी, खिचड़ी किस, कहाँ के आसपास मनाई जा रही है, क्या चीज़ है, आप इस खिचड़ी शब्द से क्या समझते हैं। यहाँ खिचड़ी से मतलब मकर संक्रांति से है। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, खिचड़ी से मतलब मकर संक्रांति से है और यह चौदह पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है। तो जनवरी में ठंड होती है जैसे, तो यहाँ पर कैसा जाड़ा, खिचड़ी के समान जनवरी में थोड़ा सा ठंड हल्की हो जाती है, क्योंकि ये मिड, मिड ऑफ जनवरी आ जाता है, तो उस समय ठंड कम हो जाती है। तो यहाँ पर क्या बताया है उन्होंने कि यहाँ खिचड़ी से मतलब है मकर संक्रांति, क्योंकि खिचड़ी तो खाने वाला पदार्थ होता है ना, तो वो त्योहार भी नाम से जाना जाता है और वो त्योहार होता है मकर संक्रांति से। अब इसी पर दूसरा प्रश्न क्या दिया गया है, क्या कभी ऐसा हो सकता है कि सूरज बिल्कुल ही ना निकले? अगर ऐसा हो तो अपने साथियों से बातचीत करके लिखो। कहने का मतलब है क्या कभी ऐसा संभव है कि सूरज निकले ही नहीं, और अगर ऐसा हो तो क्या होगा। अब ये आपको, आप अपने हिसाब से भी लिख सकते हो, जैसा जैसा आप इमेजिन करते हो कि सूरज नहीं निकलेगा तो क्या होगा, उस कंडीशन में क्या क्या चीजें घटती हैं, क्या घटेंगी अगर सूरज ना निकले तो चारों ओर अंधेरा रहेगा और ठंड भी अधिक हो जाएगी। देखिए इससे क्या होगा, पेड़ पौधे नहीं पनपेंगे, उनको रोशनी नहीं मिलेगी, तो क्या होगा, सूरज निकलने से बहुत ज्यादा, क्योंकि हमारी पृथ्वी को एनर्जी तो वही देता है, तो अब अगर सूरज नहीं निकलेगा तो गर्माहट नहीं आएगी, तो ठंड बढ़ती जाएगी, चारों तरफ अंधेरा हो जाएगा, हमेशा अंधेरा ही बना रहेगा, और अंधेरा आएगा तो क्या मजा आएगी, बिल्कुल भी मजा नहीं आएगी। तो वही चीज यहाँ पर आप देखें। इसके अलावा आप जो कुछ भी और सोच सकते हैं, आपको जो महसूस हो कि सूरज निकलने पे ये चीज नहीं होगी, उसे भी आप यहाँ पर लिखेंगे। अब है प्रश्न तीन, क्या है, बाहर देखने से समय का अंदाजा क्यों नहीं हो पा रहा था।
जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान किस तरह से लगाते हैं। अब देखिए, पहला क्यों बाहर देखने से समय का अंदाजा क्यों नहीं, क्योंकि बाहर सूरज नहीं निकला था। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि सूरज नहीं निकले, तो यहाँ कहने का मतलब था कि सूरज तो निकला था मगर बादल छाए हुए थे, इसलिए बोला गया कि सूरज नहीं निकला। और दूसरा, समय का अंदाजा बादल छाने से जो है हमें समय का अंदाजा नहीं लग रहा था क्योंकि सूरज की रोशनी नहीं आ रही थी। अब जो इनसे क्वेश्चन पूछा गया है, क्या क्वेश्चन है, जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान कैसे लगाते हैं। भाई घड़ी तो बहुत ही अभी आई ना, पुराने समय के लोग घड़ी में कैसे अंदाजा लगाते हुए, मान लो श्री राम जी हैं, श्री कृष्ण जी थे, इतने पुराने समय में, उस समय तो घड़ी नहीं थी, तो तब घड़ी का अंदाजा कैसे लगता था? तो उस समय घड़ी का अंदाजा लगाया जाता था सूरज के उगने से लेकर डूबने तक के समय पे, तो वो इस तरीके से होता था। क्या दिया है, बाहर सूरज नहीं निकला था इसलिए समय का अंदाजा नहीं हो पा रहा था। जिनके पास घड़ी नहीं होती वे समय का अनुमान सूरज को देखकर लगाते हैं। देखिए कभी भी आप जाना ना तो देखना एकदम आप खड़े हो और सूरज आपके सर के ऊपर है, तो वो समय क्या होता है, एकदम दोपहर के बारह बजे। फिर धीरे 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 आप जैसे जैसे नीचे आते जाएगा समय घटता जाएगा। जैसे पूरब से सूरज निकला, थोड़ा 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 ऊपर करते बारह बजे ऊपर, फिर धीरे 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 ढलते हुए नीचे आ जाता है। तो ये अंदाजा लगता है समय का, सिर्फ इधर। जैसे हम लोग घड़ी होती है ना, हम लोगों ने घड़ी देखी ना, तो बारह कहाँ होता है, सीधे सर के ऊपर, तो एक आप ऐसे रखो, ठीक है। अब अगर आपने ऐसे करके रखा तो ये क्या हुआ, दस बज गया, फिर ग्यारह बज गया, फिर उसके बाद अगर फिर ये घड़ी है, फिर ये ऐसे बढ़ा तो फिर ये कैसे बज जाएगा, एक बज जाएगा, दो बज जाएगा, तीन बज जाएगा। तो ये इस तरीके से समय का अंदाजा लगाया जाता था सूरज के मूवमेंट के हिसाब से पुराने समय में, या जिनके पास घड़ी ना हो वो अभी भी इसी तरीके से समय का अंदाजा लगाते हैं। अब नेक्स्ट क्या है हमारे पास, तुम्हारी जुबान। अब तुम्हारी जुबान पे क्या क्वेश्चन है, आज ई लोग के उठे के नहीं खे। इस वाक्य को अपने वाक्य की भाषा में लिखिए। हम सभी को पता है कि यहाँ पर जो दादी माँ बोल रही थी वो बिहारी लैंग्वेज में बोल रही थी, तो अब इसे आपको अपनी भाषा में लिखना। अब इस भाषा से आप क्या समझे, आज आज ई लोग को उठे के नहीं खे, मतलब आज इन लोगों को उठना नहीं है क्या? तो क्या है, आज ये लोग क्या उठेंगे नहीं? क्यों? क्योंकि वो लोग बहुत देर तक सो रहे थे, ठंड का समय था और सुबह आराम से खूब देर तक सो रहे थे, त्योहार था मकर संक्रांति का, तो दादी जी ऐसे ही बोलती हैं। फिर है दूसरा स्टेटमेंट क्या है, जा भाग के देख करके पत्ता आ, करके पत्ता आई कि ना। अब इसमें क्या था, इस वाक्य को अपने में लिखना है, तो उन्होंने क्या बोला, जा भाग कर देखो कि केले का पत्ता आया कि नहीं। ये देखो, जा भाग कर देख केले के पत्ते आए या नहीं।
अब इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या दिया है, भारत तेरे रंग अनेक। क्या टॉपिक है? भारत तेरे रंग अनेक। अब इस पे प्रश्न क्या पूछा गया है, विविधता हमारे देश की पहचान है। फसलों का त्योहार हमारे देश के विविध रंग रूपों का उदाहरण है। जैसे हमने पाठ में पढ़ा कि सिर्फ फसलों का ये त्योहार कितनी जगह अलग-अलग तरीके से मनाया जाता है। नीचे विविधता के कुछ और उदाहरण दिए गए हैं। पांच-पांच बच्चों के समूह एक-एक उदाहरण लें और उस पर जानकारी इकट्ठी करें। जानकारी चित्र, फोटोग्राफ, कहानी, कविता, सूचना परक सामग्री के रूप में हो सकती है। अब ये आपको एक्टिविटी है, आप अपनी क्लास में भी कर सकते हैं इसे। हर समूह इस जानकारी को कक्षा में प्रस्तुत करे। तो हर समूह को क्या करना है, एक एक उदाहरण लेकर आना है। क्या है? भाषा, कपड़े, नया वर्ष, भोजन, लोक कला और लोक संगीत। इनमें से कोई एक टॉपिक आपको सिलेक्ट करना है और उदाहरण लेके आना है। अब हमने इस पे लिखित रूप में आपके सामने कुछ रखा है, आप इसकी पिक्चर्स भी कलेक्ट कर सकते हैं। तो क्या दिया है, सबसे पहला जो टॉपिक है हमारे सामने, भाषा। क्या है? भारत में हर जगह पर विभिन्न भाषाएं बोली जाती हैं, लेकिन राष्ट्रभाषा के रूप में सारे भारत में हिंदी का प्रयोग होता है। अब देखिए, इस स्टेटमेंट से विभिन्नता में भी एकता, यानी कि सभी जगह अलग-अलग भाषा बोली जाती है, मगर हमारी राष्ट्रभाषा सिर्फ एक है और वो है हिंदी। फिर दूसरा है कपड़े। भारत के विभिन्न प्रांतों में अलग-अलग तरह के कपड़े पहने जाते हैं। अब देखिए, सभी भारतवासी हैं, जितने भी भारत में रह रहे हैं ये सभी भारतवासी हैं, लेकिन सभी प्रांत के लोग अलग-अलग कपड़े पहनते हैं। फिर उसके आगे है नया वर्ष। भारत में अलग-अलग राज्य में नया वर्ष विभिन्न तरह से मनाया जाता है। सभी जगह अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग जगह पे, जरूरी नहीं है कि पहली जनवरी से ही नया वर्ष शुरू हो। हमारा जो धार्मिक कैलेंडर है उसमें अलग तरीके से शुरू होता है। हर धर्म में अलग-अलग तरीके से नया वर्ष मनाया जाता है। भोजन, देश के अलग-अलग राज्य में विभिन्न तरह के भोजन मिलते हैं। हम सभी जानते हैं, आप अलग-अलग जाओगे सभी जगह अलग-अलग जो है स्टेट के अलग-अलग भोजन आप पाओगे, वहाँ पे सभी अलग तरह के टेस्टी टेस्टी भोजन होते हैं। फिर है लोक कला। लोक कलाएं क्या होती हैं? भारत में अलग-अलग राज्य में विभिन्न कलाएं विद्यमान हैं जो भारत की संस्कृति बनाए हुए हैं। वहाँ पर क्या है, अलग-अलग लोक कलाएं होती हैं। जैसे हर देश का पंजाबी, पंजाब में अलग है, आपका उत्तर प्रदेश में अलग है, हर राज्य इवन हर सिटी में भी अलग-अलग तरह की मनाई जाती है। फिर है लोक संगीत। क्या है, भारत में सभी राज्य के अलग-अलग लोक संगीत हैं। भाई जब अलग-अलग तरह के लोग रह रहे हैं तो अलग-अलग तरह के लोक संगीत भी हैं। अब देखिए, जहां पर हमने तरह-तरह के आपके बारे में लिख तो दिया, अब इसकी पिक्चर्स आप कलेक्ट कर सकते हैं। अब जैसे अलग तरह के लोक संगीत हैं तो आप लोक संगीत, लोक नृत्य अलग-अलग तरीके से आप ले सकते हैं।
फिर भोजन के नाम आप ले सकते हैं। बिहार में लिट्टी चोखा है, पंजाब में सरसों का साग मक्के की रोटी है, आपका कलकत्ता का रसगुल्ला है, बहुत अलग अलग तरीके के होते हैं। हाँ, आप आएंगे साउथ की साइड में आएंगे, इडली सांभर डोसा, ये सब चीज़ें होती हैं। तो सब स्टेट्स के आप अलग अलग व्यंजन के नाम ले सकते हैं, उनकी पिक्चर्स कलेक्ट कर सकते हैं, जिन्हें आप एज अ प्रोजेक्ट करके इकट्ठा करके अपनी टीचर्स को दे सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अलग तरीके से आपको बताया, कपड़े अलग अलग परिधानों की फोटोग्राफ्स इकट्ठा कर सकते हैं आप, करिए उनका कोलाज बनाइए और मैम को प्रेजेंट करिए। अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम्हारे तुम्हें कौन सा त्योहार सबसे अच्छा लगता है और क्यों? इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या होती है? अब देखिए, सभी के लिए सबका त्योहार अलग अलग होगा, तो जाहिर सी बात है सबके उत्तर भी अलग अलग ही होंगे। अब किसी को होली अच्छी लगती, किसी को दीपावली अच्छी लगती, किसी को रक्षाबंधन अच्छा लगता, किसी को जन्माष्टमी अच्छी लगती, किसी को ईद अच्छी लग रही है तो किसी को क्रिसमस अच्छी लग रही है, किसी को बैसाखी अच्छी लग रही है। तो सबके त्योहार अलग अलग हैं और सभी का यहाँ आंसर भी अलग अलग होगा। हम यहाँ पे आइडिया दे रहे हैं, त्योहार अपनी तरफ से सिलेक्ट कीजिए, उसे आप कैसे मनाते हैं ये लिखिए, और उस दिन पूरा दिन आपका रूटीन क्या रहता है ये लिखिए। तो कैसे लिखेंगे, जैसे हमने यहाँ पर होली के ऊपर लिखा है, हमें होली का त्योहार सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इस दिन चारों ओर रंग ही रंग देखने को मिलते हैं। अब आपको क्यों कौन सा त्योहार पसंद है और क्यों पसंद है ये लिखेंगे। देखिए, जब भी कोई क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो पहला क्वेश्चन क्यों है उसका उत्तर पहले, दूसरा क्वेश्चन उसका उत्तर बाद में, तीसरा क्वेश्चन उसका उत्तर बाद में। तो पहला क्वेश्चन क्या था, तुम्हें कौन सा त्योहार पसंद है, तो हमने क्या लिखा पहला आंसर, हमें होली का त्योहार सबसे अच्छा लगता है। दूसरा क्वेश्चन और क्यों, तो हमने लिखा क्योंकि इस दिन चारों ओर रंग ही रंग देखने को मिलते हैं, तो हमने दूसरे क्वेश्चन का भी उत्तर दे दिया। तीसरा, इस दिन तुम्हारी दिनचर्या क्या होती है, अब तुम्हारा रूटीन उस दिन क्या होता है, अब तुम्हें वो लिखना होगा। क्या है, इस दिन हम सुबह से ही जोश तथा उत्साह में भरे रहते हैं। गुजिया इस त्योहार का मुख्य मिठाई होती है जो लोग बड़े आनंद से खाते हैं। तो जो भी आपके त्योहार में, जैसे ईद में सेवैयां पसंद है, दीपावली में तरह तरह की मिठाई है, गट्टा है, चूड़ा है, लाई है, ये सब अच्छा लगता है। तो किसी भी तरह जिस त्योहार में जो भी पकवान बनते हैं उनके आप नाम लिख देंगे। अब है आपका नेक्स्ट टॉपिक अन्न के बारे में। जो अन्न, जैसे हमने यहाँ पे देखा कि फसल के बारे में है, अन्न के बारे में ये चैप्टर था, तो उसी के बारे में ही हम यहाँ पर लिखेंगे। क्या है, फसल के त्योहार का तिल, त्योहार का तिल का बहुत महत्व होता है। फसल के त्योहार में तिल का बहुत महत्व, तिल का किन किन रूपों में इस्तेमाल किया जा सकता है पतो, पता करो। अब तिल से क्या क्या होता है हमें ये पता करना है और लिखना है। तिल से विभिन्न प्रकार के पकवान तथा मिठाइयां बनाई जाती हैं, इससे तेल भी बनता है।
तिल का तेल भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इससे मिठाइयाँ भी आप देखेंगे सकट के टाइम में लड्डू बनते हैं, मकर संक्रांति के शाम में तिल गुड़ होता है, कूट के भी उसकी मिठाई गुड़ मिलाकर बनाई जाती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो बहुत तरह से मिठाइयाँ बनती हैं और इसका तेल भी बड़ा इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम जानती हो कि तिल से तेल बनता है और किन चीजों से तेल बनता है और कैसे? हो सके तो तेल की दुकान में जाकर पूछो। अगर आपके आसपास कोई तेल की दुकान है तो आप वहां जाकर पूछ सकते हैं, अगर नहीं है तो आप नॉलेज ले सकते हैं, अपने बड़ों की मदद लीजिए, उन्हें तो पता ही है। तो क्या होगा, तिल के अतिरिक्त नारियल, सरसों, आंवला, मूंगफली, बादाम और फूलों के तेल बनते हैं। बहुत तरह के तेल बनते हैं, हम सभी जानते हैं। तो इन सब चीज़ों से यह तेल मशीनों द्वारा निकाला जाता है। कैसे निकाला जाता है? मशीनों से निकाला जाता है। अब आते हैं हम नेक्स्ट, किसान और चीजों का सफर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? किसान और चीजों का सफर। किसान और खेती हम में से बहुत से लोगों की जानी पहचानी दुनिया का हिस्सा है नहीं है। विशेष रूप से शहर से ज्यादातर लोगों को यह एहसास नहीं कि हमारी जिंदगी किस हद तक इससे जुड़ी हुई है। मतलब जो लोग शहर में रहते हैं वो खेत किसान से लगता है हम बहुत दूर हैं, लेकिन नहीं, हम खेत जो शहर में रहते हैं उनका जीवन भी किसानों से ही जुड़ा, खेती से ही जुड़ा हुआ है। देश के कई हिस्सों में आज किसानों को जिंदा रहने के लिए बहुत मेहनत और संघर्ष करना पड़ रहा है। अगर यह जानने की कोशिश करें कि हम दिन भर जो चीज़ें खाते हैं वे कहाँ से आती हैं, तो किसानों की हमारी ज़िंदगी में भूमिका को हम समझ जाएंगे। मतलब जो चीज़ हम पूरा दिन में खा रहे हैं, क्योंकि हम भूखे तो नहीं रह सकते, जो कुछ भी हम खा रहे हैं वो कहीं ना कहीं सब कहाँ से आ रही है, किसानों के ज़रिए ही हम तक पहुँच रही है। तो अब ये आपको जानना है, क्योंकि हम सभी जानते हैं किसान बहुत मेहनत करते हैं। फिर क्या है, आलू की पकौड़ी, बर्फी और आइसक्रीम, इन तीनों तीनों चीज़ों के बारे में नीचे दिए गए बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए जानकारी इकट्ठा करो और मेरी कहानी के रूप में चीज़ उसे लिखो। ठीक है, आपको जानकारी लिखनी है, पता करनी है और लिखनी है। तो बिंदु क्या दिए हैं, किन चीज़ों से बनती, तीन चीज़ें हमें थी हमारे पास, आलू की पकौड़ी, बर्फी और आइसक्रीम। ये किन चीज़, पहला क्या है, किन चीज़ों से बनती है ये सारी चीज़ें। आलू की पकौड़ी आलू और बेसन से बनती है, बर्फी खोए से बनती है व आइसक्रीम दूध से बनती है। ठीक, दूसरा जो बिंदु है वो क्या है, इन चीजों का जन्म कहाँ होता है। अब ये चीजें बन रही हैं तो ये होती कहाँ पर, जन्म कहाँ होता है? इन चीजों का जन्म किसानों के घरों से होता है, यानी कि किसान मेहनत करते हैं तब ये सारी चीजें हमको प्राप्त होती हैं।
हम तक पहुंचने का उनका सफर क्या है? अब खेत से लेकर हम तक पहुंचने का सफर क्या होता है? हम तक ये चीजें किसानों के बाद व्यापारियों के माध्यम से पहुंचती हैं। किसान व्यापारियों को देते हैं और व्यापारियों से हम खरीदते हैं। हम दुकानदारों दुकान से लेते हैं ना, तो दुकानदार कौन होते हैं? व्यापारी होते हैं। ये कहाँ से लाते हैं? मंडियों से लाते हैं। मंडी में व्यापारी इसको लेकर आते हैं, कहाँ से? किसानों के पास से। अब अगला बिंदु है, किन किन हाथों से होकर हम तक पहुंचती है। अब ये सारी चीजें कौन कौन हाथों से पहुंचती हैं? यह चीजें हम तक किसानों, व्यापारियों तथा दुकानदारों के हाथों से पहुंचती हैं। मतलब किसान व्यापारियों को भेजते हैं, व्यापारी से व्यापारी कहाँ देते हैं? दुकानदारों को देते हैं, और दुकानदारों से हम वो सारी चीजें खरीदते हैं। फिर आते हैं, हम इस पूरे सफर में किन लोगों की कितनी मेहनत लगती है। अब ये जो पूरा सफर है इसमें किसकी कितनी मेहनत लगती है? इस पूरे कार्य में किसान तथा व्यापारियों की बहुत मेहनत लगती है। सबसे ज्यादा किसानों की लगती है क्योंकि वो बहुत मेहनत करके पेशेंस के साथ जो ये सारी चीजें खेतों में उगाते हैं, फिर उन्हें काटते हैं, छांटते हैं और अच्छी चीजें जो है व्यापारियों को बेचते हैं। फिर व्यापारी उन सारी चीजों को लाद के शहर लेकर आते हैं और फिर उनको अच्छे से सजो के रखते हैं, क्योंकि अगर उनकी देखभाल नहीं करेंगे तो वो खराब हो जाएंगी। फिर उसके बाद वो दुकानदारों के पास पहुंचती है और दुकानदारों से हम लोग खरीदते हैं। फिर इन लोगों में से किसको कितना मुनाफा मिलता है? सबसे ज्यादा मुनाफा किसको मिलता है, मतलब प्रॉफिट किसको होता है? इन लोगों में से किसानों को कम तथा व्यापारियों को उनसे कुछ ज्यादा मुनाफा मिलता है। मतलब व्यापारी किसानों से तो बहुत कम दाम में चीजें खरीद लाते हैं और मगर बेचते ज्यादा में हैं, तो मुनाफा सबसे ज्यादा व्यापारियों को होता है और किसानों को इतना ज्यादा मुनाफा नहीं हो पाता है। अब है खास पकवान पर प्रश्न है। क्या प्रश्न है? गया शहर तिलकुट के लिए भी प्रसिद्ध है। हमारे देश में छोटी बड़ी कई ऐसी जगहें हैं जो अपने खास पकवान के लिए मशहूर हैं। अपने परिवार के लोगों से पता करें और उनके बारे में लिखें। हर जगह हमने आपको बताया कि बहुत सारी जगहें अलग-अलग चीजों के लिए प्रसिद्ध हैं, तो वो चीजें आपको लिखनी है। जैसे यहाँ पर कुछ किया, आप अपने घर वालों से बात करिए, वो आपको और ज्यादा नॉलेज देंगे। जैसे क्या है, मथुरा, हमारे देश में मथुरा पेड़े के लिए, आगरा पेठे के लिए, हरियाणा घेवर के लिए, तो ये तीन चीजों के लिए है। आप इसके अलावा और चीजों के बारे में पता करिए और लिखिए। अब नेक्स्ट क्या दिया है, पिछले दो वर्षों से तुमने काम कर काम वाले शब्दों के बारे में जाना है।
इन शब्दों को क्रिया भी कहते हैं और क्रिया कहते हैं क्योंकि क्रिया का संबंध कोई काम करने से होता है। नीचे खिचड़ी बनाने की विधि दी गई है, इसमें बीच-बीच में कुछ क्रियाएं छूट गई हैं। उचित क्रिया का प्रयोग करते हुए उसे पूरा करो। ठीक है, अब वो आपको यहाँ वर्ड्स दिए हैं, छौंकना, पीसना, पकाना, धोना, परोसना, भूनना। अब आपके पास सामग्री भी दी गई है, विधि है तो सबसे पहले सामग्री होगी। तो सामग्री क्या है? बंगाली खिचूर क्या है? खिचूरी पांच व्यक्तियों के लिए है, सामग्री है और मात्रा है। अदरक है आपका 20 ग्राम, लहसुन तीन फांके, इलायची के दाने तीन छोटी, दालचीनी टू एंड टू एंड हाफ यानी कि दो और एक आधी सेंटीमीटर का एक टुकड़ा, यानी कि टू एंड हाफ सेंटीमीटर का एक टुकड़ा, पानी चार प्याले, मूंग दाल आधा प्याला, सरसों का तेल तीन बड़े चम्मच, तेज पत्ता दो, जीरा आधा चम्मच, प्याज बारीक कटा हुआ एक मंझोला मतलब मीडियम साइज का एक प्याज, चावल धुले हुए एक प्याला, फूल गोभी बड़े बड़े टुकड़ों में कटी हुई 200 ग्राम, आलू छील कर चार टुकड़ों में कटे हुए दो, यानी कि दो आलू छील के उन्हें बड़े बड़े टुकड़ों में काटना है, मटर के दाने आधा प्याला, धनिया पिसा एक बड़ा चम्मच, लाल मिर्च पिसी आधा छोटा चम्मच, चीनी एक चम्मच, घी दो बड़े चम्मच, नमक और हल्दी अंदाज से, मतलब जो जितना खाए उस हिसाब से। अब विधि पढ़ेंगे। अब विधि में जहां जहां छोटे थे और जो क्रियाएं थी वो हमने सभी जगह फिल कर दी हैं। तो चलते हैं विधि पढ़ते हैं। सबसे पहले विधि क्या है? इलायची, दालचीनी और लौंग में थोड़ा थोड़ा पानी यानी एक छोटा चम्मच डालते हुए पीस लें। अदरक और लहसुन को इकट्ठा पीस कर पेस्ट बनाओ। दाल को कढ़ाई में डालो और धीमी आंच पर सुनहरी भूरी होने तक भून लो। अब दाल निकालकर पीस लो। तेल को कुकर में डालकर गर्म करो। तेल गर्म होने पर तेजपत्ता और जीरा डालो। जीरा जब चटकने लगे तो प्याज डालकर सुनहरा भूरा होने तक भूनो। अब अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर कुछ मिनट तक भूनें। धुली हुई दाल, चावल, सब्जी डालो और अच्छी तरह से मिलाओ और शेष पानी यानी कि चार प्याले डालकर एक बार हिलाओ। कुकर बंद करो। तेज आंच पर पूर्ण प्रेशर आने आने अब आंच तेज करके चार मिनट तक पकाओ। भाप निकल जाने पर कुकर खोलो, मसालों का पेस्ट मिलाओ। खिचड़ी खिचड़ी घी, हींग, जीरा, साबुत लाल मिर्च छौंक कर परोसें गर्मा गर्म। तो यहाँ पर क्या था, पूरी विधि दी है, जो क्रियाएं छूटी थी वो सभी हमने यहाँ पर फिल कर दी है।
तो इस तरीके से हमने इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तरों को देखा, अभ्यास कार्य भी किए। I think आपने बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। अगर इस पाठ को आप पढ़ना या समझना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ आएंगे तो आप अपनी क्लास सेलेक्ट करेंगे। हमारी क्लास है 5th। 5th select करते ही 5th में पढ़ाए जाने वाले जो हैं सभी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं वो आपके सामने होंगे। तो सभी सब्जेक्ट्स जब हमारे सामने आ जाएंगे तो हमें क्या करना है, हिंदी सेलेक्ट करना है। ये देखिए हम हिंदी सेलेक्ट करेंगे और हिंदी सेलेक्ट करते ही हमारे सामने हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट होगी। तो जो भी चैप्टर पढ़ना चाहते हैं क्लिक करिए और आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए और अपने सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.